नौ अगस्त की शाम को मालगी के जंगलों में बादल फटने से गांव सिरमौरी ताल में भारी तबाही हुई। सैकड़ों पेड़ जड़ से उखड़ गए और एक परिवार के पांच लोग उस भारी मलबे में दब गया। उनका परिवार, उनका मकान, उनकी मृत्यु हो गई। सैकड़ों बीघा जमीन जो है कि भारी फसल की तबाही हो गई, पशुओं का नुकसान हुआ, अन्य चीज़ों का नुकसान हुआ। Himachal Pradesh के हमारे विपक्ष के नेता आदरणीय जयराम ठाकुर जी विनोद के परिवार के बीच में संतावना देने पहुंचे। गांव सिरमौरी ताल में मौके का उन्होंने मुआयना किया, भारी जो नुकसान उसका उन्होंने मुआयना किया। हमारे आदरणीय सांसद सुरेश कश्यप जी उनके साथ वहां पर मौजूद रहे। उनके परिवार की अंतिम अंत्येष्टि में कल वो शामिल हुए। आदरणीय डॉक्टर राजीव बिंदल जी हमारी पार्टी के सम्मानीय अध्यक्ष हैं प्रदेश के, वो मौके पर पहुंचे, मौके का जायजा लिया। जिला सिरमौर के लोगों को एक चीज़ का अफसोस है, सिरमौरी ताल के लोगों को एक चीज़ का अफसोस है कि वर्तमान सरकार का कोई भी नुमाइंदा आज तक उस स्थान घटना स्थल का दौरा करने नहीं आया, लोगों की संतावना देने नहीं आया, लोगों के आंसू पहुंचने नहीं आया। सिरमौर में भारी तबाही हुई है। सीढ़ी खतवाड़ गांव पूरा हमारा डैमेज हो गया, कई घरों में दरारें पड़ गई, कई घर डैमेज हो गए, कोई भी सरकार का नुमाइंदा वहां तक नहीं पहुंचा है। ये हम सब के लिए अफसोस का विषय है। मैं आदरणीय मुख्यमंत्री महोदय जी से आग्रह करना चाहता हूं कि तुरंत आप स्वयं आकर मौके का मुआयना करें, परिवार को संतावना दें, दोनों गांव का दौरा करें और जो विनोद का परिवार है, उसकी धर्मपत्नी, उसके दोनों बच्चे, उसके पिताजी, उसकी माताजी इस दुनिया में नहीं रही। अकेला वो उस परिवार में जहाँ रहता था, अकेला व्यक्ति आज इस दुनिया में है। उसके आंसू पहुंचने आप जरूर पहुंचे, ये मैं उनसे आग्रह करना चाहता हूं। मैं पुनः प्रदेश सरकार से आग्रह करना चाहता हूं, तुरंत मौके का मुआयना करें।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा Instagram page Himachal dot Kesari.